ओम नमः शिवाय, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhim sharma. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ इस पुत्रदा एकादशी पर किया जाने वाला अचूक उपाय शेयर करने जा रही हूं। दोस्तों देखिए, पुत्रदा एकादशी जैसा कि नाम से ही जाहिर है, संतान को देने वाली एकादशी है। और अगर साल के अन्य एकादशी व्रत आप नहीं करते हैं तब भी आप पुत्रदा एकादशी का व्रत धारण कर सकते हैं पूरे विधि विधान के अनुसार। इस पर संपूर्णता से एक वीडियो पहले ही आपके साथ मैंने शेयर किया हुआ है। इस वीडियो में आज मैं आपके साथ पुत्रदा एकादशी पर संतान प्राप्ति के लिए, संतान की उन्नति तरक्की के लिए कुछ खास उपाय जो हमें जरूर कर लेने चाहिए आपके साथ शेयर करने जा रही हूं। तो इन उपाय को आप भी इस पुत्रदा एकादशी अपना सकते हैं। दोस्तों, साल 2022 में पुत्रदा एकादशी का त्योहार हम मना रहे हैं 13 जनवरी को, और इस दिन ही आपको ये उपाय करने हैं। सबसे पहला जो इस दिन काम है दोस्तों, अगर आप पुत्रदा एकादशी का व्रत कर रहे हैं तब भी और नहीं कर रहे हैं तब भी आप इन उपायों को कर सकते हैं। जो पहला उपाय है, देखिए हम सभी जानते हैं एकादशी की जो तिथि होती है वो श्री हरि विष्णु की तिथि होती है। इस दिन हम उनकी उपासना करते हैं और भगवान विष्णु की अगर कृपा हो जाए तो संतान प्राप्ति की जो दिक्कतें हैं या फिर संतान के जीवन में कोई बाधाएं हैं वो श्री हरि की कृपा से तुरंत समाप्त हो जाते हैं। तो खास तौर पर संतान प्राप्ति की इच्छा के लिए इस उपाय को, जो पहला उपाय मैं बता रही हूं, उसे आपको करना है। संतान गोपाल मंत्र। दोस्तों देखिए, एक ऐसा मंत्र है जो कि महामंत्र कह सकते हैं। जिस भी दंपति की, जिस भी व्यक्ति की संतान प्राप्ति की इच्छा है, इस मंत्र का अगर वो जाप करते हैं, इसका फल उन्हें अति शीघ्र देखने को जरूर मिलता है। पूरी श्रद्धा निष्ठा भाव से इस पुत्रदा एकादशी से आप भी इस मंत्र जप का संकल्प ले सकते हैं। दोस्तों, संतान प्राप्ति के लिए जैसा मैंने बताया ये महामंत्र है और इसका जो फल है वो आपको मिलता ही मिलता है। आप चाहें तो इसकी संख्या एक माला की ही आप रखें, अगर बहुत ज्यादा बड़ी संख्या आप नहीं संकल्प में लेना चाहते, लेकिन संकल्प ये रखें कि आप नित्य प्रतिदिन एक माला संतान गोपाल मंत्र का जप पुत्रदा एकादशी से शुरू करके करेंगे। आप देखिए, पति पत्नी में कोई एक भी इस मंत्र जप को कर सकता है। अब देखिए, इसके लिए जो कुछ विशेष कार्य हैं इस दिन मैं आपको बता दूं, जैसे कि इस दिन आप अगर एकादशी का व्रत नहीं कर रहे हैं, कर रहे हैं व्रत, तब तो आप श्री हरि भगवान विष्णु की पूजा आराधना करेंगे ही। इस दिन अगर आपके घर में लड्डू गोपाल, जो बाल स्वरूप है भगवान श्री कृष्ण का, उसकी मूर्ति है, प्रतिमा के तौर पर लड्डू गोपाल हम रखते हैं अपने घर में, अगर वो है तब तो बहुत अच्छा, उनके सम्मुख ही आप ये पूजा करेंगे। और अगर नहीं है तो आप ध्यान से भी भगवान विष्णु के सम्मुख भी इस मंत्र का संकल्प लेकर के जप कर सकते हैं, या फिर भगवान श्री कृष्ण की आपके यहाँ प्रतिमा है, फोटो है, उनके सम्मुख भी आप संकल्प लेकर जप शुरू कर सकते हैं। जब आप जप करेंगे दोस्तों तो ध्यान बस रखें कि आप कोशिश करके पीले वस्त्र पहन लें। कम से कम जिस दिन आप संकल्प लेंगे इस दिन आप भगवान को माखन मिश्री का, अगर लड्डू गोपाल आपने रखा है तो माखन मिश्री का भोग उन्हें लगाएं। भगवान के भोग में तुलसी पत्र जरूर अर्पित करना है। ये एकादशी व्रत में भी हम करते हैं। श्रीहरि को तुलसी पत्र के बिना उनका भोग हम नहीं लगाते, क्योंकि वही सबसे प्रिय है भगवान विष्णु को। तो आप जब श्री कृष्ण को बाल गोपाल के स्वरूप में जब उनको भोग लगाएं तो उसमें भी तुलसी पत्र जरूर रखें। इस दिन आप उनके लिए अगर माखन मिश्री का भोग नहीं लगा पा रहे हैं, घर में नहीं तैयार कर पा रहे हैं, तो आप लड्डुओं का भोग भी लगा सकते हैं बाल गोपाल को, लड्डू गोपाल को। और इसके बाद में आप मंत्रों का जप करें। मंत्रों के जप के लिए देखिए आपके पास अगर रुद्राक्ष की माला, देखिए बहुत तरह की माला सभी लोगों के पास नहीं होती, तो रुद्राक्ष की माला एक ऐसी माला है जिस पर हम सभी मंत्रों का जप कर लेते हैं। तो आप रुद्राक्ष की माला पर एक माला जप इस दिन संतान गोपाल मंत्र का करें। दोस्तों संतान गोपाल जो मंत्र है वो आप देख सकते हैं, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मंत्र मिल जाएगा। मैंने पहले भी वीडियो शेयर किया हुआ है, वहां पर भी मंत्र आपको मिलेगा। तो दोस्तों इस मंत्र का आप इस दिन संकल्प के साथ जप करें, आप देखेंगे इसका फल आपको जरूर प्राप्त होगा। जैसा मैंने बताया कि पति और पत्नी दोनों में से कोई एक भी कर सकते हैं। आप सुबह कर सकते हैं और अगर आपके पास ऑफिस गोअर हैं, सुबह में समय नहीं मिलता, तो संध्या काल में भी आप इस मंत्र का जप कर सकते हैं। शुरू लेकिन आप पुत्रदा एकादशी से ही संकल्प लेकर संतान प्राप्ति की जो आपकी कामना है उस इच्छा को कह करके आप शुरू कर लें। एक माला जब तक आप करना चाहें, जब तक संतान प्राप्ति ना हो जाए, ऐसा संकल्प लें। अशुद्ध अवस्था में आप छोड़ देंगे वो 5 दिन और उसके बाद फिर से आप उसे शुरू कर लेंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार से ये उपाय आपको पुत्रदा एकादशी व्रत के दिन से शुरू करके लगातार करते रहना है, हर रोज सुबह या शाम एक माला। लेकिन हाँ, ध्यान ये देना है कि आप लड्डू गोपाल के सामने में या भगवान श्री कृष्ण के सामने में दीपक जरूर प्रज्वलित करेंगे, क्योंकि वही हमारे इन मंत्रों के जप का साक्षी होते हैं। तो दीपक प्रज्वलित करके आपको ये कार्य इस दिन से शुरू करना है। अब दोस्तों कई लोगों के ये सवाल कि कब समाप्त करें, जब आपकी इच्छा पूर्ण हो जाए तब आप इसे समाप्त कर सकते हैं। जब आप गर्भवती हो जाएं, अगर शरीर साथ नहीं दे रहा है तब भी आप इसे समाप्त कर सकते हैं। तो इस दिन उनकी आपको विशेष पूजा आराधना करनी चाहिए दोस्तों। दोस्तों अब दूसरा उपाय जो आपको संतान की उन्नति तरक्की के लिए, संतान प्राप्ति की कामना के लिए पुत्रदा एकादशी के दिन करना चाहिए। इस दिन आप भगवान श्री कृष्ण के प्रिय बांसुरी को उन्हें अर्पित करें। अगर बाल गोपाल आपके घर में है, आप घर पर भी कर सकते हैं, लेकिन अच्छा ये होगा कि किसी कृष्ण मंदिर में जाकर के आप बांसुरी अर्पित करें। जो भी भगवान वहां के हैं उनके हिसाब से आप एक बांसुरी लेकर आएं। आप चाहे तो चांदी की बांसुरी लाएं, आप चाहें तो अन्य पीतल की भी बांसुरी ला सकते हैं और उन्हें अर्पित करें अपनी इच्छा उनसे कहते हुए। बहुत फायदा इसका भी दोस्तों मिलता है। आपकी इच्छा भगवान विष्णु, भगवान कृष्ण की कृपा से जरूर पूरी होती है।
दोस्तों, अब तीसरा उपाय जो इस पुत्रदा एकादशी आपको कर लेना चाहिए संतान की उन्नति तरक्की के लिए, संतान प्राप्ति की कामना से, आपको इस दिन पीपल के वृक्ष में जाकर के दूध और जल अर्पित करना चाहिए श्री हरि को। दोस्तों, ऐसा करते समय मन ही मन आप संतान प्राप्ति की अपनी इच्छा कहते हुए भगवान विष्णु को दूध मिश्रित जल मीठा करके अर्पित करें और वहां पर एक शुद्ध घी का दीपक भी उनके निमित्त जरूर लगाएं। पीपल वृक्ष के हर कण में माना जाता है श्री हरि का वास और एकादशी के दिन इस प्रकार से आप विशेष पूजा करते हैं पीपल वृक्ष का, आपको इसका पुण्य फल जरूर मिलता है। दोस्तों, तो इस पुत्रदा एकादशी की तीन कार्य मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, इनमें से कोई भी आप एक अपना सकते हैं। अगर मंत्रों का जप करना चाहते हैं वो आप करें, इन अन्य दो उपायों को आप करना चाहते हैं आप जरूर करें। उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई ये जानकारी आपके लिए उपयोगी साबित होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो LIKE कीजिएगा, आगे अपने दोस्त परिवार मित्रजनों तक जरूर शेयर कीजिए। चैनल पर नए आए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। हर हर महादेव, जय माता रानी।